हेलो दोस्तों, Village Barbies में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर सोनम और सिया सो रहे हैं और यहाँ पर सो रहे हैं सोनम के पापा और सोनम की मम्मी। तो चलिए देखते हैं आज की कहानी में क्या होता है। अरे सोनम के पापा कितना खराटे मारते हैं। अरे अरे ये क्या, ये तो सुबह हो गई। अरे नहीं, आज तो सोमवार है। अरे हाँ, आज तो सिया का रिश्ता लेकर जाना था राधा के घर पे राम के लिए। अरे लेकिन पता नहीं ये सिया मानेगी भी कि नहीं, कितने दिन से मना रही हूँ लेकिन ये लड़की मानने का नाम ही नहीं ले रही है। पता नहीं इस लड़की को क्या दिक्कत है आखिर राम से, लेकिन मैं ना देख लेना उसको मना कर ही रहूंगी। <laughs> अरे हाँ चलो उठती हूँ जल्दी से, सिया को तैयार भी करना है। राधा तो कब का उठ गई होगी। सोनम के पापा, सोनम के पापा चलिए उठ जाइए जल्दी से। हो अरे अरे सोनम की मम्मी क्या हो गया, तुम मुझे क्यों जगा रही हो, इतना अच्छा तो सोया था मैं। अरे सोनम की मम्मी जल्दी बताओ कौन सा पहाड़ टूट गया है। अरे मेरे भुलक्कड़ पति, ऐसा कुछ नहीं है, आप भूल गए क्या, आज सिया का रिश्ता लेकर जाना है राधा के घर पे। जाकर जल्दी से मिठाई ले आइए, हम ऐसे खाली हाथ नहीं जा सकते हैं। राधा ने तो जरूर पूरी तैयारी की होगी, आप जाइए जल्दी से, मैं जब तक सिया को तैयार कर देती हूँ। अरे सोनम की मम्मी इतना क्या जल्दी करी हो, सिया अभी तैयार नहीं है शादी के लिए, ठीक है ना। देख लेना सिया उस राम के बच्चे से शादी नहीं करेगी। <laughs> हाँ, वैसे भी वो लड़का एक नंबर का लफंडर है। हाँ नहीं तो। हाय मैं क्या करूँ आप लोगों का, आप क्यों इस प्यारे से बच्चे के पीछे पड़े हैं। अरे हाँ हाँ ठीक है ठीक है, मैं जाता हूँ जल्दी से मिठाई लेकर आ जाता हूँ। <laughs> वैसे भी ये शादी तो नहीं होगी, जितना मिठाई बचेगा मैं खुद खा लूंगा। हो, जा रहा हूँ सोनम की मम्मी, अच्छा वाला मिठाई लेकर आऊंगा। सोनम के पापा भी ना। अरे देखो तो इन दोनों लड़कियों कैसे सो रही हैं। सिया उठो जल्दी से, उठो उठो। अरे देखो तो इस लड़की को कितनी जोरों से खराटे मार रही है, पता नहीं राम रिश्ते के लिए हाँ भी बोलेगा या नहीं। ये लड़की तो एक नंबर की झल्ली है। उठो सिया उठो, जल्दी से उठ जाओ। अरे दीदी उठ रही हूँ, क्या बात है। हो अरे ये कैसा शोर है, मम्मी तो जब देखो तब सिया मासी को डांटती रहती है। हाँ नहीं तो मैं भी उठती हूँ। हो चलो चलो सिया जल्दी से तैयार हो जाओ, आज तुम्हारा हमें रिश्ता लेकर जाना है राधा के घर पे। क्या राधा दीदी घर पे, मतलब उस लफंडर के लिए? नहीं नहीं मुझे नहीं जाना दीदी, मैं आपको बहुत बार मना कर चुकी हूँ, मैं नहीं करूंगी उससे शादी। आप तो मेरे साथ जबरदस्ती ही कर रही हैं, मुझे नहीं करनी उससे शादी। बस करो सिया, उस लड़के में कोई कमी नहीं है। वैसे एक बात बताओ, तुम ऐसे ही कपड़े उठा कर लाई हो या कुछ ढंग के भी लाई हो पहनने के लिए? क्या दीदी कपड़े? हाँ हाँ मेरे पास ढेर सारे कपड़े हैं, वो भी एक से बढ़कर एक। अच्छा ठीक है, मैं जाकर देखती हूँ आखिर तुम क्या क्या भर कर लाई हो। वैसे मुझे तुम्हारे पर विश्वास नहीं है, लेकिन एक बार जाकर देख ही लेती हूँ। और तुम जल्दी से आ जाना, ठीक है ना?
अरे सोनम देखो ना, तुम्हारी मम्मी तो मेरे पीछे पड़ गई है हाथ धुलकर। मुझे उस लड़की से शादी नहीं करनी है। मन तो कर रहा है कि यहाँ से भाग जाऊं। अरे नहीं मासी, आप ऐसा क्यों कह रही हैं? जाने दीजिए ना, सच में राम भैया बहुत ही अच्छे हैं, उनसे शादी कर लीजिए। लेकिन प्लीज मासी, आप भाग कर मत जाना, ठीक है ना? आप मेरे साथ ही रहना। अरे अरे सोनम, ये तुम क्या बोल रही हो, मैं तुम्हारे पास ही हूँ, लेकिन मुझे उससे शादी नहीं करनी। और यहाँ पर चंदा सिया का सारा वार्डरोब देख रही होती है। अरे देखो तो इस लड़की ने कितना सारा सामान लेकर आई है। अरे यहाँ पर तो ढेर सारे कपड़े हैं। अरे, मुझे तो कुछ नहीं समझ में आ रहा है, आखिर इस लड़की को क्या पहनाऊं मैं। चलो देखती हूँ क्या है इसके पास। अरे ये क्या, देखो तो सारे कपड़े एक ही जैसे हैं, एकदम छोटे-छोटे। अरे सिया यहाँ पर आओ, जल्दी आओ यहाँ पर, जल्दी आओ यहाँ और आकर मुझे बताओ तुम्हारे पर कौन सा कपड़ा ज्यादा अच्छा लगता है। अरे हाँ हाँ दीदी आ रही हूँ, क्या बात है। अरे वाह देखो तो जरा, मासी के पास कितने सारे कपड़े हैं। इतने सारे कपड़े तो मैंने आज तक नहीं देखे। वाह कितने डिजाइनर हैं, इतना सारा सामान। अरे लेकिन ये सब तो मुझे नहीं होंगे। कोई बात नहीं, जब मैं बड़ी हो जाऊंगी ना तो मासी का सारा सामान मैं ले लूंगी। <laughs> हाँ सिया जल्दी बताओ, तुम्हारे ऊपर कौन सा कपड़ा सबसे अच्छा दिखता है? अरे दीदी आप तो मेरे पीछे पड़ गई हैं। वैसे मेरे सारे कपड़े एक नंबर है, ठीक है ना, मैं सब में अच्छी लगती हूँ। बात अगर मेरे कपड़ों पे है तो मैं बताती हूँ मुझे सबसे अच्छा कौन सा अच्छा लगता है। हम्म, तो सबसे अच्छा मुझे ये रेड वाला। हाँ दीदी ये रेड वाला बहुत ही अच्छा है। क्या रेड वाला? रुको देखती हूँ क्या है ये। अगर अच्छा लगता होगा तो मैं तुम्हें यही पहना कर लेकर जाऊंगी। अरे ये क्या, ये लो सिया ये लो। हाँ हाँ दीदी लाइए दीजिए। हम्म अच्छा ठीक है सिया, मैंने तुम्हें कपड़े दे दिए, जल्दी से पहन कर आकर मुझे दिखाओ। और हाँ कोई भी गड़बड़ मत करना। अरे हाँ हाँ दीदी ठीक है, आप चिल्ला क्यों रही हैं इतना? चलो जाती हूँ जल्दी से। वैसे मेरा मन तो नहीं है, लेकिन क्या करूँ, दीदी का मन भी रखना पड़ेगा। अरे सोनम सिया के सामान से दूर हटो बेटा, वो सब बड़े लोगों का सामान है, मुझे उसका मेकअप भी करना है, कुछ तोड़ना फोड़ना मत। अरे हाँ हाँ मम्मी मैं कुछ नहीं छू रही हूँ, लेकिन आप देखिए ना मासी के पास कितने सारे कपड़े हैं और मेरे पास तो कुछ भी नहीं है, मुझे भी चाहिए ऐसे कपड़े। अरे सोनम नाटक बंद करो, तुम्हारे पास भी ढेर सारे कपड़े हैं और वैसे भी तुम्हारी मासी बड़ी है ना तो उनके पास ऐसे कपड़े हैं, जब तुम भी बड़ी हो जाओगी ना तो तुम भी ले लेना, ठीक है ना। और फिर यहाँ पर सिया तैयार होकर आ जाती है। दीदी मैं आ गई, देखिए कितनी सुंदर दिख रही हूँ, है ना। वैसे तो सब में अच्छी लगती हूँ, लेकिन ये वाला मेरा फेवरेट है। <laughs> देखिए दीदी मैं आ गई। अरे वाह देखो तो मासी कितनी सुंदर और हॉट दिख रही है। <laughs> वाह वाह मासी आप कितनी हॉट दिख रही हैं। <laughs> अरे सोनम तुम चुप हो जाओ, ये सब क्या है हॉट वॉट? और सिया ये सब क्या है, इतना शॉर्ट ड्रेस? और तुम्हें क्या लगता है मैं ये पहना कर तुम्हें रिश्ते के लिए लेकर जाऊंगी? नहीं नहीं ऐसा नहीं चलेगा।
अरे सच में दीदी, ठीक है तो उन सबको मना कर दीजिए रिश्ते के लिए, वैसे भी मेरा मन भी नहीं है उस लफंडर से शादी करने का। अरे ये लड़की कब से एक ही जिद लगा कर रखी है। नहीं नहीं, मुझे तुम्हें कुछ अच्छा पहनाना पड़ेगा। एक काम करती हूँ, मैं अपना कोई साड़ी लेकर आती हूँ, चलो हटो यहाँ से। हाँ एक साड़ी तो है मेरे पास, अरे हाँ चलो वही लेकर आती हूँ। अरे दीदी भी ना क्या खराबी है इस कपड़े में, इतनी सुंदर तो लग रही हूँ लेकिन मेरा बिल्कुल भी मन नहीं है। एक काम करती हूँ, भाग ही जाती हूँ यहाँ से। अरे मासी, मम्मी जो बोल रही है वही करना पड़ेगा, आपको नहीं पता मम्मी जो एक बार कमिटमेंट कर देती है ना उसके बाद किसी की भी नहीं सुनती है। <laughs> और यहाँ पर सिया तैयार होकर आ जाती है। अरे ये सब क्या है, दीदी मैं आ गई। अरे वाह देखो तो, <laughs> अरे वाह सिया, अब दिख रही हो ना तुम एकदम प्यारी और न्यारी। <laughs> सच में किसी की नजर न लगे तुम्हें। अरे दीदी ये सब क्या है, मैं एकदम बहन जी जैसी दिख रही हूँ, लेकिन आपके कहने पर मैंने पहन लिया। अरे हाँ, अरे लेकिन सिया एक चीज की कमी है, कुछ तो कमी लग रही है। अरे हाँ चुनरी। अरे दीदी नहीं, अरे ऐसे कैसे, रुको तुम जाकर बैठो और मेकअप करो। अरे दीदी आप कहाँ रह गई, जल्दी से लेकर आइए, आप क्या लाने वाली थी? पता नहीं क्यों मैं दीदी के बातों में आकर आ गई। अरे हाँ मम्मी जल्दी आइए ना, राधा आंटी के घर पर भी तो जाना है, उन्होंने ढेर सारे व्यंजन बनाया होगा, <laughs> खाने में तो मजा ही आ जाएगा। अरे हाँ हाँ मुझे मिल गया, मैं आ रही हूँ। अरे हाँ राधा ने तो सारी तैयारी कर ली होगी। ये देखो सिया कैसी है, ये सुंदर है ना? ये मेरी थी, मैंने सिर्फ एक ही बार पहना था, अब इसे तुम पहनो। रुको बस यहाँ से और थोड़ा यहाँ से। हाय कितनी प्यारी दिख रही हो सिया, तुम एकदम परी जैसी दिख रही हो। क्या सच में तुम्हें देखकर तो मेरे आंखों में आंसू आ गया। कितनी जल्दी तुम बड़ी हो गई और शादी के लायक हो गई। मेरी आखिरी विश थी तुम्हारी शादी को देखूं। मैं बहुत ही ज्यादा खुश हूँ। अरे दीदी आप भी ना, आप क्यों मुझे इमोशनल डैमेज कर रही हैं? अच्छा ठीक है। वैसे दीदी राधा दीदी तो बहुत ही अच्छी हैं, लेकिन फिर भी मुझे उनके भाई से शादी नहीं करनी है, प्लीज ना दीदी मान जाइए। उसने तो मुझे मारने की भी कोशिश की, उसने मुझे धक्का दे दिया था, फिर सॉरी भी नहीं बोला। अरे नहीं सिया, मैं उसे बचपन से जानती हूँ, ऐसा नहीं है, बिल्कुल भी नहीं। जरूर तुमने ही कुछ गड़बड़ किया होगा इसीलिए ऐसा हुआ, अब ज्यादा नाटक मत करो। और यहाँ से राधा आ रही होती है। अरे पता नहीं राम क्यों मना करते जा रहा है, पता नहीं सिया और राम की शादी हो भी पाएगी या नहीं। चलो जाकर देखती हूँ दीदी क्या कर रही हैं। सिया भी तैयार होगी, चलो उसे एक बार देखकर फिर जाती हूँ। <laughs> अरे दीदी कहाँ पर है दीदी? सिया कहाँ पर है? देखिए मैं आई हूँ। अरे राधा तुम और यहाँ पर? अरे सॉरी मुझे माफ कर दो, थोड़ा लेट हो गया। अरे दीदी कोई बात नहीं, मैं सिया को देखने आई हूँ। हाय तुम्हें नजर ना लगे।
अरे सिया तुम तो बहुत ही प्यारी दिख रही हो सच्ची में। <laughs> अब तो कुछ भी हो जाए राम तुम्हें देखकर मना कर ही नहीं पाएगा। तुम बहुत ही प्यारी दिख रही हो, एकदम परी के जैसी। अरे राधा दीदी बिना देखो कैसे तारीफ कर रही हैं। <laughs> अरे राधा दीदी आपका बहुत ही ज़्यादा शुक्रिया। <laughs> वैसे कपड़े बहुत भारी हैं। अच्छा ठीक है दीदी, आप सिया को ले आइए, मैं जाती हूँ, मैं तो बस देखने के लिए आई थी। <laughs> अब तो राम बिल्कुल भी मना नहीं कर पाएगा सिया को। चलो श्याम हम चलते हैं, राम देख लेना। <laughs> अरे वाह, राधा तो बहुत ही खुश थी। चलो चलो हम भी जल्दी से चलते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारे आगे की वीडियो देखनी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you for watching.